नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में, जहां हम आपके लिए हर दिन लेकर आते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। एक एक करके 50 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में जानेंगे। वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। साथ ही आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की जानकारी लगातार मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो चीन से तनाव के बीच भारत ने एलएसी पर बढ़ाई अपनी ताकत, लद्दाख में तैनात किए के नाइन वज्र तोप। जी हाँ, वास्तविक नियंत्रण रेखा पर चीन की चालबाजी से निपटने के लिए भारत ने भी अपनी तैयारियां तेज कर दी है। चीनी सेना को मुंहतोड़ जवाब देने के लिए पूर्वी लद्दाख के फॉरवर्ड एरिया में भारतीय सेना ने के नाइन स्वचालित होवित्जर रेजिमेंट को तैनात किया है। यह तोप लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद दुश्मनों के ठिकानों पर हमला करने में सक्षम है। के नाइन वज्र तोपों की तैनाती पर सेना प्रमुख ने कहा कि ये तोपें ऊंचाई वाले इलाकों में भी काम कर सकती है। इसका फील्ड ट्रायल बेहद सफल रहा है। हमने अब एक पूरी रेजिमेंट तैयार कर दी है जो वास्तव में बेहद मददगार साबित होगी। सेना प्रमुख ने कहा कि हम चीन के सभी गतिविधियों पर नियमित रूप से नजर रखे हैं। हम बुनियादी ढांचे के साथ साथ सैनिकों के मामले में भी समान विकास कर रहे हैं जो किसी भी खतरे का मुकाबला करने के लिए आवश्यक है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो आर्मी, नेवी और वायुसेना में रिटायरमेंट की उम्र बढ़ाने का प्रस्ताव जल्द होगा लागू, अफसरों की कमी होगी दूर। जी हां, भारतीय सेना, नौसेना और वायुसेना के अधिकारियों की रिटायरमेंट उम्र बढ़ाने के प्रस्ताव को जल्द ही लागू किया जा सकता है। साथ ही प्री मैच्योर रिटायरमेंट लेने पर पेंशन काटने का भी प्रस्ताव लागू होगा। सूत्रों के मुताबिक ये प्रपोजल अब फाइनल स्टेज पर पहुंच गया है और जल्द ही लागू होगा। नए प्रस्तावों में सेना में कर्नल और नौसेना और वायुसेना में इसके समकक्ष अधिकारियों की रिटायरमेंट उम्र चौवन से बढ़ाकर संतावन करने, ब्रिगेडियर और इनके समकक्ष अधिकारियों की रिटायरमेंट उम्र छप्पन से बढ़ाकर अंठावन करने का प्रस्ताव है। इसके साथ ही पेंशन की कटौती का भी प्रस्ताव है। प्रस्ताव में प्री मैच्योर रिटायरमेंट लेने वाले अधिकारियों की पेंशन को अलग अलग हिस्सों में बांटा गया है। इसमें कहा गया है बीस से पच्चीस साल की सर्विस में पचास परसेंट पेंशन और पैंतीस साल से ज्यादा की सर्विस में पूरी पेंशन दी जाएगी। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो योगी सरकार का बड़ा ऐलान, प्राइवेट स्कूल में पढ़ने वाली दो बहनों में एक की फीस होगी माफ, शिक्षा विभाग को दिए पहल के निर्देश। जी हां, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने आज बड़ा ऐलान किया है। सीएम ने कहा कि अगर दो बहनें एक ही स्कूल में पढ़ती है तो एक की फीस माफ हो जाएगी। यह व्यवस्था प्राइवेट स्कूल के लिए की गई है। उन्होंने कहा कि अगर स्कूल एक बहन की फीस माफ नहीं करता है तो विभाग को उस बच्ची की फीस की व्यवस्था करनी होगी। सीएम योगी ने कहा कि कोरोना महामारी के दौर में बहुत से अभिभावक फीस भरने में सक्षम नहीं है। सीएम योगी ने इस पहल के लिए जिला स्तर पर नोडल अधिकारी बनाए जाने के निर्देश दिए हैं। इसके साथ ही यूपी के सीएम ने महिला शिक्षा को बढ़ावा दिए जाने का समर्थन किया है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो रेलवे स्टेशन पर वाईफाई सुविधा के लिए करनी होगी जेब ढीली। जी हां, रेलटेल ने मुफ्त वाईफाई सुविधा देने के साथ ही कमाई का जरिया भी ढूंढ लिया है। रेलवे स्टेशनों पर हाई स्पीड वाईफाई की सुविधा के लिए जेब ढीली करनी होगी। इस सुविधा को इस्तेमाल करने के लिए कम से कम दस रुपया चार्ज वसूला जाएगा। रेलवे ने चार हजार से अधिक स्टेशनों के लिए पेड वाईफाई प्लान को लॉन्च किया है। हालांकि यात्रियों को पहले से चल रहे आधा घंटा का मुफ्त वाईफाई का लाभ मिलता रहेगा। आधे घंटे के बाद अगर आप पांच जीबी डेटा का इस्तेमाल करते हैं तो इसके लिए दस रुपए चुकाना होगा। स्टेशनों पर आधा घंटा तक के लिए एक एमबीपीएस स्पीड तक मुफ्त वाईफाई की सुविधा तो मिलती रहेगी, लेकिन आधे घंटे के बाद भी अगर यात्री इंटरनेट की सुविधा लेना चाहते हैं तो इसके लिए शुल्क चुकाना होगा।
और अगली बड़ी खबर की बात करें तो सरकार ने दालें सस्ती करने के लिए उठाया बड़ा कदम, जानिए कैसे होगा आम आदमी को फायदा। जी हाँ, त्योहारों के सीजन में आम आदमी को राहत देने के लिए केंद्र सरकार ने बड़ा कदम उठाते हुए दालों को लेकर नया आदेश जारी किया है। सरकार ने सभी राज्यों को दाल पर लगी स्टॉक लिमिट का सख्ती से पालन करने के निर्देश दिए हैं। आपको बता दें कि दलहन और तिलहन का बड़ा उत्पादक देश होने के बावजूद भारत को विदेशों से दाल आयात करना पड़ता है। सरकार दालों की कीमतों को लेकर फुल एक्शन में आ गई है। सभी राज्यों को दाल के स्टॉक लिमिट का पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही बफर स्टॉक बनाने के लिए सरकार दाल आयात करेगी। सरकार ने एक लाख टन मसूर दाल के आयात का ऑर्डर दे भी दिया है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो एक महीने में दस प्रतिशत तक बढ़ा ट्रक का भाड़ा, फल और सब्जियों की कीमतों में पंद्रह प्रतिशत तक बढ़ोतरी। जी हाँ, डीजल के दामों का असर ढुलाई में लगे ट्रक भाड़े पर भी पड़ा है। Indian Foundation of Truck Transport Research and Training के मुताबिक एक माह में ट्रक भाड़े में करीब 10 प्रतिशत का इजाफा हुआ है। इसका असर सभी वस्तुओं की कीमतों पर पड़ा है। फल और सब्जियों के दाम में 10 से 15 प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। एक महीने के दौरान डीजल के दाम में करीब चार रुपए प्रति लीटर की वृद्धि हुई है। इसके चलते ट्रांसपोर्टर ने भाड़े में इजाफा किया है। एक महीने के ट्रक भाड़ों के अध्ययन के आधार पर बताया गया है कि भाड़े में करीब दस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। माल भाड़े में हुई वृद्धि के चलते मंडियों में सब्जियों के दाम बढ़े हैं। व्यापारियों का कहना है कि भाड़े का असर सभी सामानों पर पड़ेगा, यानी आम लोगों पर आने वाले महीनों में महंगाई का बोझ और बढ़ सकता है। ऐसा इसलिए कि सब्जियां, खाद्य पदार्थों की कीमतों में बढ़ोतरी के बाद अगले कुछ महीनों में दूध, अंडा और चिकन के दाम में भी बढ़ोतरी की पूरी संभावना है। और अगली बड़ी खबर की बात करें, कोरोना का काम तमाम करने के लिए आ रही है 20 से ज्यादा दवाएं, बस मंजूरी का है इंतजार। जी हाँ, कोरोना वायरस की पहचान करीब दो साल पहले चीन में हुई थी, लेकिन तब से लेकर अब तक इस बेहद खतरनाक वायरस को मात देने के लिए कोई खास कारगर दवा सामने नहीं आई है। दूसरी बीमारियों में इस्तेमाल होने वाली दवाइयां ही कोरोना संक्रमित मरीजों को दी जाती है। हालांकि अब कोरोना से लड़ने के लिए दवाइयों के मोर्चे पर अच्छी खबर सामने आ रही है। भारत में इस वक्त करीब बीस दवाओं का ट्रायल किया जा रहा है। इनमें से कुछ को जल्द ही हरी झंडी मिल सकती है। हालांकि कोरोना संक्रमण की गिरती संख्या को देखकर ऐसा लग रहा है कि इन दवाओं की डिमांड फिलहाल थोड़ी कम होगी, लेकिन एक्सपर्ट्स का मानना है कि आने वाले दिनों में दवाएं कोरोना की लहर को रोकेगी। साथ ही ऐसे लोगों के लिए रामबाण साबित होगी जिनकी इम्यूनिटी थोड़ी कम है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो दिल्ली में बदलने जा रही है शराब की दुकानों की सूरत, खिड़की में हाथ डालकर लेने वाला सिस्टम होगा बंद। जी हाँ, देश की राजधानी की शराब नीति लंबे समय से चर्चा में है। अब दिल्ली में नई आबकारी नीति के तहत दुकानें खोली जाएगी, जिसमें कई तरह के बदलाव देखने को मिलेंगे। अब सरकार ने शराब बिक्री से लेकर शराब के लाइसेंस तक के कई नियमों में बदलाव कर दिए हैं। अब शराब की दुकानें किसी भी बाजार, मॉल, सड़क या कॉम्प्लेक्स आदि में ही मिलेंगे। स्कूल, धार्मिक संस्थानों के आसपास शराब की दुकानें नहीं खोली जा सकेगी। अब दुकानों पर ग्राहकों को जाल से हाथ डालकर शराब नहीं खरीदना होगा, बल्कि शराब लेने के लिए ग्राहक को अंदर जाकर ही शराब खरीदनी होगी। ऐसे में आपको सुपरमार्केट की तरह अंदर जाना होगा और पसंद की शराब लेनी होगी और इसका बिल भी चुकाना होगा। हर ग्राहक को दुकान में एंट्री दी जाएगी और वो वहां खुद जाकर शराब लेंगे। इस नीति के तहत ग्राहक किसी भी दुकान के बाहर या फुटपाथ पर भीड़ जमा नहीं कर सकेंगे। साथ ही सभी दुकानदारों को अपनी दुकान में एसी लगवाना अनिवार्य होगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो व्हाट्सएप का बड़ा एक्शन, भारत में 20 लाख अकाउंट्स बंद किए, स्पैम और अनचाहे मैसेज रोकने के लिए उठाया कदम। जी हाँ, मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप ने भारत में 20 लाख से भी ज्यादा यूजर्स के अकाउंट्स को बंद कर दिए हैं। यह कार्रवाई भारत के IT नियमों और व्हाट्सएप की सेवा शर्तों का उल्लंघन करने वाले अकाउंट्स के खिलाफ की गई है। व्हाट्सएप की मंथली कंप्लायंस रिपोर्ट में यह जानकारी सामने आई है। व्हाट्सएप ने भारत में छियालीस दिन के भीतर तीन लाख अकाउंट्स को बंद किया था। यह कार्रवाई पाँच शिकायतों के आधार पर की गई थी। दुनिया भर में दुरुपयोग के मामलों पर व्हाट्सएप औसतन हर महीने 80 लाख अकाउंट्स को बैन करता है। बिना अनुमति के ऑटोमेटेड या बल्क मैसेज भेजने वाले की वजह से, बिना अनुमति के ऑटोमेटेड या बल्क मैसेज भेजे जाने की वजह से बीस लाख सत्तर हजार अकाउंट्स पर बैन लगाया गया है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो मोटापा के कारण का पता लगाने में मिली बड़ी सफलता। अमेरिकी शोधकर्ताओं ने खोजे चौदह जीन। जी हाँ, अमेरिकी शोधकर्ताओं को मोटापा के कारण का पता लगाने में बड़ी सफलता मिली है। उन्होंने ऐसे चौदह जीन की खोज की है जो मोटापा का कारण बन सकते हैं। उन्होंने वजन बढ़ाने से रोकने वाले तीन जीन की भी पहचान की है। ये जीन हृदय रोग और डायबिटीज जैसे बीमारियों के लिए जिम्मेदार भी माने जाते हैं। शोधकर्ताओं के अनुसार शुगर के साथ उच्च कैलोरी वाले आहार के चलते मोटापा वैश्विक महामारी का रूप लेता जा रहा है। मोटापा बढ़ने में सुस्त जीवन शैली की अहम भूमिका होती है। बता दें कि खराब दिनचर्या, गलत खानपान, तनाव के चलते मोटापा और मधुमेह बड़ी तेजी से अपने पैर पसार रही है। एक रिपोर्ट की माने तो हर चौथा व्यक्ति मोटापे से परेशान है। खासकर कोरोना महामारी के दौर में मोटापा और मधुमेह के मरीजों की संख्या में बड़ी तेजी से इजाफा हो रहा है।
और अगली बड़ी खबर की बात करें तो महाराष्ट्र में टेंशन बढ़ी, तेजी से फैल रहा डेल्टा फोर वेरिएंट, देश में फिलहाल 25 म्यूटेशन सक्रिय। जी हां, महाराष्ट्र सरकार से जुड़े वैज्ञानिकों के अनुमान के मुताबिक भारत के कई इलाकों समेत राज्य में कोरोना के डेल्टा फोर वेरिएंट की वजह से तीसरी लहर का खतरा बढ़ गया है। दरअसल डेल्टा फोर वेरिएंट काफी तेजी से फैलना शुरू हो गया है, इसलिए वैज्ञानिकों की टीम ने इस पर अलर्ट जारी किया है। इन वैज्ञानिकों ने केंद्र सरकार को एक रिपोर्ट सौंपी है। इसके मुताबिक कोरोना की दूसरी लहर के बाद देश में डेल्टा वेरिएंट में लगातार म्यूटेशन हो रहा है। वैज्ञानिकों द्वारा पेश की गई इस रिपोर्ट के मुताबिक भारत ही नहीं बल्कि अमेरिका, यूरोप सहित अनेक देशों में म्यूटेशन हो रहा है, इसलिए वायरस में और भी बदलाव होने की आशंका जताई जा रही है। भारत में अब तक डेल्टा वेरिएंट ने 25 बार रूप बदला है। यह वेरिएंट अलग अलग मरीजों में पाया गया है। इससे देश में तीसरी लहर की संभावनाएं बढ़ गई है।
और अगली बड़ी खबर की बात करें तो देश भर में डीएल और आरसी समेत ए अठारह सर्विस हुई ऑनलाइन। अब घर बैठे होंगे सारे काम। जी हाँ, भारत में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने से लेकर आरसी को रिन्यू करवाना अपने आप में मुश्किल काम है, लेकिन अब आपको इन सब काम के लिए परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। दरअसल सड़क परिवहन एवं राज्य मंत्रालय ने आरटीओ से जुड़ी अठारह सेवाओं को अब ऑनलाइन कर दिया है। मतलब अब आपको आरटीओ के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। सरकार के इस फैसले से आरटीओ में लगने वाले भीड़ से लोगों को राहत मिलेगी। अब आप आधार लिंक वेरिफिकेशन से घर बैठे ही कई काम करवा सकेंगे। ड्राइविंग लाइसेंस और गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कराने के लिए किसी दूसरे डॉक्यूमेंट्स नहीं देने होंगे। आपको सिर्फ परिवहन dot G O V dot in पर जाकर अपने आधार कार्ड को वेरीफाई कराना होगा और आप घर बैठे अठारह सुविधाओं का लाभ ले सकेंगे। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो घरों की छत पर नहीं लगा सकते मोबाइल टावर, जीने के अधिकार का हनन है, हाईकोर्ट। जी हां, पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने आज पंजाब में घरों के छतों पर मोबाइल फोन टावर लगवाने पर रोक लगा दी है। रोक लगाते हुए हाईकोर्ट ने कहा कि इस तरह के टावर लगाने से लोगों की जान और संपत्ति खतरे में पड़ सकती है। खंडपीठ ने कहा, राज्य अगले आदेश तक आवासीय भवनों पर टावरों की स्थापना की अनुमति नहीं देगा। यह आदेश इस तथ्य के मद्देनजर पारित किया जा रहा है कि अजीबोगरीब तरीके से टावरों की स्थापना से लोगों के जीवन और संपत्ति को खतरा हो सकता है। कुछ तस्वीरों का रिकॉर्ड लेते हुए बेंच ने राज्य और अन्य प्रतिवादियों को नोटिस भी जारी किया है और कहा है कि यह स्पष्ट करे कि क्या राज्य में एक समान नीति अपनाई जा रही है। बेंच ने कहा, कई बार हवा के वेग के कारण टावर के अस्त व्यस्त होने का खतरा बना रहता है। बेंच ने कहा, कई बार हवा के वेग के कारण टावर के अस्त व्यस्त होने का खतरा हो सकता है, जिससे लोगों का जीवन खतरे में पड़ सकता है।
और अगली बड़ी खबर की बात करें तो पान खाने वालों के लिए आई बड़ी खबर, अब पान खाना होगा जल्द महंगा। जी हाँ, सुपारी की बढ़ती कीमतों से किसान इस वक्त खुश हैं, लेकिन पान खाने वालों के लिए मुश्किलें बढ़ गई है, क्योंकि 18 महीने में सुपारी के दाम दोगुने हो गए हैं। कारोबारियों का कहना है कि आगे भी कीमतें बढ़ने की आशंका बनी हुई है। अगर बढ़ी हुई कीमतें बरकरार रही तो कटाई के साथ ही अच्छी आमदनी हो जाएगी। इस वक्त जिन किसानों के पास स्टॉक है वे अच्छी कमाई कर रहे हैं। सुपारी बाजार पर नजर रखने वाले लोगों का मानना है कि मांग बढ़ने के कारण कीमत बढ़ रही है। उत्तर भारत में सुपारी का कोई स्टॉक नहीं है। जिन उत्पादकों और व्यापारियों के पास स्टॉक है वे मुनाफा कमा रहे हैं। वहीं पान खाने वालों के लिए मुश्किलें बढ़ गई है, क्योंकि अब उन्हें ज़्यादा जेब ढीली करनी पड़ रही है।
दोस्तों आज की खबरों में बस इतना ही। इसी तरह हर रोज काम की खबरें जानने के लिए आप हमेशा हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और साथ इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको हर खबर की सटीक जानकारी मिल सके। जय हिंद, जय भारत।